हेलो दोस्तों, मैं nikhil gupta स्वागत करता हूं आपका इस वीडियो में, जिसमें हम लोग countability of sets का तीसरा लेक्चर डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले वाले दो लेक्चर्स आप लोग एक बार जरूर देख लें, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस लेक्चर में हम लोग बहुत ही खास टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे। एक तो countably infinite sets क्या होते हैं, countable sets क्या होते हैं और uncountable sets क्या होते हैं। उसके अलावा नेचुरल नंबर्स वाला सेट Z के कैसे सिमिलर हो सकता है, Q के कैसे सिमिलर हो सकता है और N और n क्रॉस n कैसे सिमिलर हो सकता है, ये भी डिस्कस करेंगे। और खास टॉपिक cantors diagonal process क्या होता है, बहुत ही खास टॉपिक, वो भी डिस्कस करेंगे और उससे बहुत सारे कंक्लूजन्स निकलते हैं, उन सब के बारे में बात करेंगे। तो शुरू करते हैं सबसे पहले countably infinite set क्या होते हैं। Countably infinite sets, countable set से भी पहले पढ़ने की जरूरत है इसको। दो नाम और हैं, कुछ बुक्स में ये नाम ज्यादा चलता है, कुछ में ये नाम ज्यादा चलता है। मैं countably infinite set बोलूंगा, बाकी बहुत सारी बुक्स में डिन्यूमरेबल सेट भी बोला जाता है या इन्यूमरेबल सेट भी बोला जाता है इसको। ठीक है, सेम बातें हैं, तीनों सेम नाम है। डेफिनेशन बहुत सिंपल सी डेफिनेशन है, an infinite set A is called countably infinite if it is similar to N. अगर कोई सेट नेचुरल नंबर्स के सिमिलर है तो वो countably infinite set है, दैट्स इट, और कुछ नहीं। अगर कोई सेट नेचुरल नंबर्स वाले सेट के सिमिलर है तो वो countably infinite set है, और कोई डेफिनेशन नहीं है इसकी। अगर कोई नेचुरल नंबर्स के सिमिलर आ रहा है, इसका यह मतलब है कि नेचुरल नंबर से वन टू वन करस्पॉन्डेंस है उसकी, one one on to mapping बन जाएगी, तभी वो नेचुरल नंबर्स के सिमिलर आ रहा है। ठीक है, तो इसका इस्तेमाल करेंगे हम कहीं पर आगे, एक दो लाइंस और पढ़ लेते हैं इसके बारे में। Every countably infinite set has cardinality aleph naught. क्यों? क्योंकि हमने पीछे वाले लेक्चर्स में डिस्कस किया है कि नेचुरल नंबर्स के सेट की कार्डिनलिटी अलिफ नॉट होती है और नेचुरल नंबर्स के सिमिलर ही है सारे के सारे countably infinite sets, इसका मतलब सभी की कार्डिनलिटी अलिफ नॉट हो गई, क्योंकि Similar Sets की कार्डिनलिटी इक्वल होती है, तो इसलिए सबकी कार्डिनलिटी अलिफ नॉट है। Countably infinite sets are smallest sets among infinite sets in the sense of potential और कार्डिनलिटी। अब देखो, हमने एक चीज और डिस्कस करी थी जब हम ये अलिफ नॉट के बारे में पढ़ रहे थे, तो अलिफ नॉट या और हमने सी भी पढ़ा था कंटिनम, वो क्या है? ये ट्रांसफाइनाइट नंबर्स हैं। क्यों यूज ले रहे हैं हम? Infinite Sets की कार्डिनलिटी को शो करने के लिए, रिप्रेजेंट करने के लिए कुछ सिंबल्स अडॉप्ट किए हैं जिनको ट्रांसफाइनाइट नंबर्स बोलते हैं। इन सिंबल्स की हेल्प से हम बता पाते हैं कि किस Infinite Set का पोटेंशियल कितना है। जितने भी दुनिया में ट्रांसफाइनाइट नंबर्स हैं उनमें से स्मॉलेस्ट ट्रांसफाइनाइट नंबर है अलिफ नॉट। अलिफ नॉट स्मॉलेस्ट है, इसका मतलब ये, और countably infinite sets में सभी की कार्डिनलिटी अलिफ नॉट होती है, इसका मतलब ये हो गया कि infinite countably infinite sets smallest sets हैं पोटेंशियल या कार्डिनलिटी के सेंस में। क्यों? क्योंकि अलिफ नॉट स्मॉलेस्ट ट्रांसफाइनाइट नंबर है और अलिफ नॉट इसकी कार्डिनलिटी होती है, इसका मतलब countably infinite sets स्मॉलेस्ट ही हो गए पोटेंशियल या कार्डिनलिटी के सेंस में। बाकी के जितने भी Infinite Sets हैं उन सभी का पोटेंशियल countably infinite sets से ज्यादा ही होगा, कम नहीं हो सकता या बराबर हो सकता है। सबसे कम पोटेंशियल Infinite Sets में countably infinite sets का है, जिन सबकी कार्डिनलिटी अलिफ नॉट है। एंड इन, अच्छा एक छोटी सी बात और बताना भूल गया मैं, ये जो ट्रांसफाइनाइट नंबर्स होते हैं ये एक्चुअली नेचुरल नंबर्स का ही एक्सटेंशन है। ये लाइन मैंने उस समय नहीं बताई थी आपको ट्रांसफाइनाइट नंबर्स के केस में, मुझे एकदम से याद आ गई। देखिए आगे, an infinite set is countably infinite if and only if its elements can be labelled by natural number. ये एक्चुअली इसी के सेंस वाली बात है, सेम बातें ही हैं कि नेचुरल नंबर्स के सिमिलर हो जाए या फिर आ, उस सेट के हर एक एलिमेंट को हम लेबल कर सकें नेचुरल नंबर से। मैं एक छोटा सा एग्जांपल आपको देके बताता हूं। जैसे मान लो सेट ए की बात चल रही है, उसके एलिमेंट्स हैं A one, A two, A three से लेकर के आगे तक बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं, इन्फाइनाइट तक एलिमेंट्स हैं इसके। तो हम अगर इनको लेबल कर पा रहे हैं, जैसे ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया, ये थर्ड हो गया, कितने एलिमेंट्स हैं, जितने भी एलिमेंट्स हैं उन सभी को लेबल अगर हम कर पा रहे हैं नेचुरल नंबर से कि भाई ये पहला है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, उसके लिए कोई भी रूल हो भले, जो भी फंक्शन हम डिफाइन करें, अगर ऐसा कर पा रहे हैं तो इसका मतलब है कि ये countably Infinite Set है। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो कि हम एक फंक्शन भी डिफाइन कर सकते हैं नेचुरल नंबर से ए तक, किस तरह का फंक्शन हो जाएगा वो, जैसे f of x is equal to a x हो जाएगा, स्मॉल ए आएगा, ए एक्स हो जाएगा। आपने वन रखा ए वन मिल गया, टू रखा ए टू मिल गया, थ्री रखा ए थ्री मिल गया, फोर रखा ए फोर मिल गया। फ्लो में चल रहा है, मतलब एक तरीके से लेबल कर दिया हमने नेचुरल नंबर के साथ में। तो इस तरह का जब भी केस बनता है ना, जब लेबलिंग हो जाए, हम बता पाए कि ये पहला है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, ये चौथा है, ये पांचवा है, इस तरह से सीक्वेंस चल रही है और नेचुरल नंबर्स के सीक्वेंस में चलती जाए लास्ट तक, तो इसका मतलब वो Countably Infinite Set है। ये लाइन और ये लाइन बात बराबर है, कोई फर्क नहीं है दोनों लाइनों में। तो कुछ एग्जाम्पल्स हम लोग देख लेते हैं कि कौन-कौन से Countably Infinite Sets हैं मोस्ट कॉमन। नेचुरल नंबर्स का सेट वो तो होगा ही, क्योंकि नेचुरल नंबर का सेट नेचुरल नंबर के तो सिमिलर है ही ना, नेचुरल नंबर तो है ही countable infinite set. Natural numbers के सिमिलर ही होल नंबर्स भी होते हैं, नेचुरल नंबर्स के सिमिलर ही इंटीजर भी आएंगे, नेचुरल नंबर के सिमिलर ही रेशनल नंबर्स भी आएंगे। और खास बात, ऑर्डर्ड पेयर जो बनता है नेचुरल नंबर्स का, वो भी नेचुरल नंबर्स के सेट के ही सिमिलर आता है। इसका मतलब ये सभी के सभी Similar Sets हैं और सभी के सभी countably infinite sets हैं। ये सिमिलर क्यों हैं या ये सभी countably infinite sets क्यों हैं, ये हम अभी डिस्कस करेंगे। एक बार ये पूरा टॉपिक डिस्कस कर लें। ये दोनों डेफिनेशंस डिस्कस करने के बाद हमें यही करना है कि ये क्यों सिमिलर हो रहे हैं। एन क्यू डब्ल्यू के सिमिलर है, एन क्यू जेड के, क्यू के और एन क्रॉस एन के सिमिलर है। ये सब अभी डिस्कस करेंगे। देखो Countable sets क्या हैं। Countable sets बहुत सिंपल सी डेफिनेशन है इसकी। A set is said to be countable if it is either finite और countably इनफाइनाइट। या तो Finite Set हो जाए इस तरह का, इस तरह का, या और भी कुछ एलिमेंट्स का, या फिर countably infinite set हो इस तरह के, उन सबको Countable Set बोलते हैं इकट्ठा। या तो Finite Sets आ जाएं या फिर countably इनफाइनाइट तक आ जाएं, तब उनको Countable Set बोलते हैं। अगर countably इनफाइनाइट से भी ज्यादा कार्डिनलिटी आ गई तो फिर वो अनकाउंटेबल की कैटेगरी में आ जाता है। Countable sets में फाइनाइट और countably इनफाइनाइट तक आ जाएंगे और अनकाउंटेबल में countably इनफाइनाइट से भी ऊपर कार्डिनलिटी वाले आएंगे, ज्यादा कार्डिनलिटी वाले आएंगे। देखिए, a set is said to be uncountable if it is not countable. अगर काउंटेबल नहीं है तो अनकाउंटेबल है। काउंटेबल कब नहीं होगा? जब ना तो फाइनाइट होगा और ना ही countably इनफाइनाइट होगा। तो जो बचेंगे वो फिर अनकाउंटेबल वाले बच गए, जिनकी कार्डिनलिटी अलिफ नॉट से ज्यादा ही होगी। 100% बात है, अलिफ नॉट तक कार्डिनलिटी वाले सभी सेट्स Countable sets होते हैं और अलिफ नॉट से ज्यादा कार्डिनलिटी वाले सभी सेट्स Uncountable sets होते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल दे रखा है power set of natural numbers. Power set of natural numbers की कार्डिनलिटी नेचुरल नंबर्स वाले सेट से ज्यादा होती है। ये तो हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था, जिसमें हमने Cantor's Theorem डिस्कस करी थी, उसी से प्रूव हुआ था ये। उसके अलावा रियल नंबर्स या इरेशनल नंबर्स की भी कार्डिनलिटी नेचुरल नंबर्स से ज्यादा होती है, ये भी Uncountable sets हैं। कैसे हम इनको अनकाउंटेबल कहते हैं ये हम बाद में डिस्कस करेंगे, आज का टॉपिक नहीं है। आज हम केवल इसकी डेफिनेशंस जो देखी है हमने वो, उसके अलावा ये क्यों सिमिलर है वो डिस्कस करने वाले हैं। तो मैं एक बार ये हटाता हूं और हम डिस्कस करते हैं कि एन इनके कैसे सिमिलर है। देखिए, अब सबसे पहले हम इंटीजर्स की बात कर लेते हैं कि नेचुरल नंबर्स कैसे इंटीजर्स के सिमिलर होते हैं, बाकी उसके बाद में बात करेंगे। तो इंटीजर्स के सिमिलर करने के लिए हमने Countability of Sets का पहला लेक्चर डिस्कस किया था कि भाई अगर दो सेट्स को सिमिलर प्रूव करना है तो कम से कम एक मैप उनके बीच में ऐसा डिफाइन कर दो जो वन वन और ऑन टू दोनों हो। एक ऐसा फंक्शन डिफाइन हो जाए जो वन वन ऑन टू दोनों है, तो फिर ये प्रूव हो जाएगा कि वो दोनों के दोनों सेट्स सिमिलर हैं। उसके लिए आप एक बार लेक्चर नंबर वन देख लो कि ऐसी लाइन क्यों बोल रहा हूं, ये स्टेटमेंट कहां से आया। ठीक है, तो नेचुरल नंबर्स और इंटीजर्स के बीच में अगर हम एक ऐसा फंक्शन डिफाइन कर पाए जो एन से जेड में है, डोमेन और कोडोमेन ये है उसके, और वो फंक्शन वन वन और ऑन टू दोनों है, तो काम हो जाएगा अपना। और बहुत ही कॉमन सा फंक्शन है ये, मोस्ट कॉमन फंक्शन है, इलेवेंथ क्लास की बुक्स में भी आता है ये। F of n is equal to n minus one by two और माइनस का n by two, eleventh class की बुक में भी देते हैं। इतना कॉमन सा फंक्शन है ये। एन इज ऑड, ऑड के केस में ये कंसिडर करें, और एन इज इवन, इवन के केस में ये कंसिडर करें। देखो किस तरह से ये वन वन हो रहा है, मैं एक बार करके देखता हूँ, ठीक है। सबसे पहले तो एन की वैल्यू वन रखोगे आप, एफ ऑफ वन की वैल्यू कितनी आएगी, नेचुरल नंबर वन रखा तो ऑड है, one minus one by two zero आ गई। एफ ऑफ टू की वैल्यू टू यहां रखा जाएगा, इवन है क्योंकि, तो माइनस का two by two minus one आ गई। एफ ऑफ थ्री की वैल्यू अगेन यहां three minus one by two one आएगी। एफ ऑफ फोर की वैल्यू यहां पर माइनस का फोर बाई टू माइनस का टू आएगी। एफ ऑफ फाइव की वैल्यू यहां पर आएगी five minus one four by two plus का टू आ जाएगी। आप नोटिस करेंगे सारे के सारे सारे के सारे इंटीजर्स कवर हो रहे हैं, zero minus one plus one minus two plus two plus two, इस तरह से कवर हो रहे हैं। देखो zero minus one plus one minus two plus two minus three plus three, ये इस तरह से सारे के सारे कवर हो जाएंगे और हम लेबल कर पा रहे हैं इनको। कैसे लेबल कर पा रहे हैं? वन नंबर इसको दे दिया, टू नंबर इसको, तीन नंबर इसको, चार इसको, पांच इसको, छह इसको, सात इसको, ऐसे चलते जाएंगे। लेबलिंग हो रही है और आप ये भी बता पा रहे हो कि उसके बाद में कौन आएगा, साफ साफ दिख रहा है। इसके बाद माइनस फोर आएगा, फिर प्लस फोर आएगा, माइनस फाइव आएगा, प्लस फाइव आएगा, माइनस सिक्स आएगा, प्लस सिक्स आएगा। सीक्वेंस आप डिफाइन कर पा रहे हो, लेबलिंग कर पा रहे हैं हम लोग। हम लोग एक पैटर्न ढूंढ पा रहे हैं कि इस तरह के पैटर्न में ये चल पा रहा है सेट पूरा का पूरा। अगर आप पूरे के पूरे सेट में एक पैटर्न ढूंढ पाओ और आप डिफाइन कर पाओ कि ये पहला है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, ये चौथा है, अगर आप ये बता पाओ कि अगला वाला क्या आएगा, तो फिर 110% वो countably infinite set है। वो 110% आप लेवल कर सकते हो उसको नेचुरल नंबर्स के साथ में कि ये पहला है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, ये चौथा है, क्योंकि आप बता पा रहे हो कि अगला कौन सा आएगा। तो अगला कौन सा आएगा इसका मतलब आप नेचुरल नंबर से उसको लेवल कर पा रहे हो कि पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, ये अगला, अगले को लेवल करने के लिए तो है ये। तो इस तरह से ये नेचुरल नंबर्स का सिमिलर हो गया सेट। तो ये तो कार्डिनलिटी इसकी अलिफ नॉट हो गई। अब बात करते हैं होल नंबर्स। होल नंबर्स में बात करने जैसा कुछ है नहीं। देखो डब्ल्यू की अगर बात करें तो ये होता है जीरो वन टू थ्री फोर, ये ऑलरेडी लेबल्ड है। इसको वन नंबर दे दो, इसको टू नंबर दे दो, इसको तीसरा नंबर दे दो, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, ये लेबलिंग चल रही है। मैं इसको वन नहीं बोल रहा, ये लेबलिंग है केवल और कुछ नहीं है। ये तो डायरेक्ट ही लेबल्ड है, इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। तो ये तो नेचुरल नंबर्स के सिमिलर हो ही गया, इसमें कुछ सोचने की बात नहीं है। आगे बात करते हैं, जो खास बात है वो है कि ये रेशनल नंबर्स के कैसे सिमिलर है या ये एन क्रॉस एन के कैसे सिमिलर है। तो पहले मैं एन क्रॉस एन से शुरू करता हूं और उससे फिर रेशनल नंबर्स के सिमिलर लेके आऊंगा। एक्चुअली एन को क्यू के सिमिलर करने के कई सारे तरीके हैं, उनमें से एक तरीका मैं अभी बताऊंगा, बाकी तरीके मैं आगे वाले वीडियोस में डिस्कस करूंगा जैसे जैसे वो टॉपिक्स आएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले तो हम Cantor's diagonal process की बात कर लें। बहुत एक खास टॉपिक है Cantor's diagonal process. इससे यह साबित हो जाएगा कि एन क्रॉस एन जो है वो सिमिलर है एन के। इस प्रोसेस की हेल्प से यह साबित हो जाएगा कि एन क्रॉस एन सिमिलर है एन के। कैसे सिमिलर है? एन क्रॉस एन का मतलब क्या है? ऑर्डर्ड पेयर। दो सेट्स का प्रोडक्ट अगर आपके सामने है इसका मतलब वो ऑर्डर्ड पेयर है। अब एन क्रॉस एन के एलिमेंट्स एक बार बना के देखें, हम लोग सिस्टमेटिकली अरेंज करेंगे, ध्यान से देखेंगे, अपने आप समझ में आएगा। एन क्रॉस एन अगर इसके एलिमेंट्स को बनाएं, कैसे बना पाएंगे देखिए। सबसे पहले तो वन कॉमा वन ऑर्डर्ड पेयर बना रहे हैं सीक्वेंस में। पहले इधर इस नेचुरल नंबर का वन उठा लेते हैं और पूरे के पूरे नेचुरल नंबर इसके साथ लगाते हैं। One comma one, one comma two, one comma three, one comma four, इस तरह से चलते जाएंगे चलते जाएंगे। जितने भी नेचुरल नंबर्स हैं उतनी बड़ी लाइन चलेगी, क्योंकि उतने एलिमेंट्स आएंगे सेकंड नंबर पर। जितने भी नेचुरल नंबर्स हैं उतने ही आएंगे सेकंड नंबर पर। उसके बाद जब वन के साथ सारे के सारे कॉम्बिनेशन हो गए तो अब आप नंबर लोगे टू का, तो टू के साथ सारे कॉम्बिनेशन बनाओगे, टू के साथ क्रॉस करोगे एन को, तो two comma one, then two comma two, then two comma three, two comma four and so on. Two के सारे कॉम्बिनेशन आ गए। थ्री के सारे कॉम्बिनेशन लोगे तो three comma one, three comma two, three comma three, three comma four and so on. ये सभी हम लोग इसके एलिमेंट्स बना रहे हैं और सिस्टमेटिकली अरेंज करते हुए बना रहे हैं। इसके कंक्लूजन अभी निकालेंगे हम लोग। तीन के बाद मैं एक और ले लेता हूं चार, बस उसके बाद फिर अब कंक्लूजन शुरू करेंगे। चार कॉमा एक, चार कॉमा दो हो सकता है, चार कॉमा तीन हो सकता है, चार कॉमा चार हो सकता है एंड सो ऑन। ऐसे कितने हो सकते हैं पता नहीं, बहुत सारे होंगे। जितने नेचुरल नंबर्स हैं उतनी तो ये रोज बनेंगी और जितने नेचुरल नंबर्स हैं उतने ही कॉलम बनेंगे। नंबर ऑफ रोज भी नेचुरल नंबर्स के इक्वल हो जाएंगी, नंबर ऑफ कॉलम्स भी total number of natural numbers के इक्वल हो जाएगी। तो ये ढेरों चलेंगे, ये यहां तक आ गया, बहुत सारे हैं, बहुत सारे हैं। ठीक है, अब आगे की कहानी क्या है, अब यहां एक खास पैटर्न है, देखो अगर हम यहां से चलें, देखो एक बात हमेशा ध्यान रखना कि अगर आपको नेचुरल नंबर्स के सिमिलर प्रूव करना है, इसका मतलब यह है कि आप केवल लेबल कर सको उनको नेचुरल नंबर्स के, कि भाई ये पहला है, ये दूसरा है, ये तीसरा एलिमेंट, ये चौथा एलिमेंट, और आगे के एलिमेंट्स आप बता सको। आपको दसवां एलिमेंट पता है तो आप ग्यारहवां बता सको। अगर ऐसा हो पा रहा है कि उसका सक्सेसर आप डिफाइन कर पा रहे हो, तो इसका मतलब फिर वो countably infinite sets हो जाएगा, वो नेचुरल नंबर से लेवल हो जाएगा, वो नेचुरल नंबर्स के सिमिलर हो जाएगा। अब यहां कैसे करना है वो काम, देखो यहां पर एक पैटर्न चल रहा है। अगर मैं यहां से चलूं, क्योंकि सिस्टमेटिक हमने अरेंज कर दिया इसको, ये चलता जाएगा, उधर भी बहुत चलता जाएगा, इधर भी बहुत चलता जाएगा, लेकिन हमारा प्रोसेस भी चलता जाएगा। ध्यान से देखो लेवल किस तरह से कर रहे हैं। यहां से शुरू करें, अगर पहला एलिमेंट वन कॉमा वन लिया, दूसरा वन कॉमा टू लिया, उसके बाद ये डायगोनल चला, टू कॉमा वन ले लिया हमने, यहां से यहां टू कॉमा वन के बाद हमने थ्री कॉमा वन को लिया, थ्री कॉमा वन के बाद अगर हम टू कॉमा टू पर जाएं, फिर वन कॉमा थ्री पर जाएं, ये एक्चुअली इस पैटर्न में चल रहा है। इसका टोटल क्या है टू, इन दोनों का टोटल क्या है थ्री, इन सब का टोटल क्या है फोर, तो ये एक साथ लाइन डायगोनल में आएंगे। इन सारे डायगोनल का टोटल फाइव है, ये सब एक साथ आ जाएंगे। एक साथ मतलब इसके बाद नंबर आएगा इसका, इसके बाद नंबर आएगा इसका, इसके बाद नंबर आएगा इसका, इसके बाद नंबर आ जाएगा इसका, इसके बाद नंबर आ जाएगा घूम करके वापस से इसका, फिर इसका, फिर इसका, फिर यूं चलता जाएगा, फिर आगे, फिर आगे, यूं चलता ही जाएगा, कभी एंड नहीं होने वाला ये। और नेचुरल नंबर से लेबलिंग भी हो गई, कैसे कि भाई हम इसको एक नंबर दे रहे हैं, इसको दो नंबर दे रहे हैं, इसको तीन नंबर दे रहे हैं, इसको चार नंबर दे दिया, ये हो गया हमारा पांच नंबर, ये हो गया हमारा छह नंबर। जब आपके पास छह नंबर है तो आप आगे वाला डिफाइन कर सकते हो कि वन कॉमा थ्री आ गया तो नेक्स्ट आएगा वन कॉमा फोर, डेफिनेट सी बात है, क्योंकि वन कॉमा थ्री मतलब ये तीनों आपने जब टोटल चार वाले खत्म कर लिए, वन प्लस थ्री फोर है, टू प्लस टू फोर है, थ्री प्लस वन फोर है, चार वाले टोटल वाले खत्म कर लिए तो अब पांच वाले आएंगे, जैसे वन प्लस फोर फाइव, उसके बाद फिर पांच वाले जो चलते जाते हैं वो सीक्वेंस में आते जाएंगे अकॉर्डिंगली, फिर नेक्स्ट वाले आएंगे। ये फिक्स पैटर्न चल रहा है, एक सीक्वेंस चल रहा है, एक अरेंजमेंट है सिस्टमेटिकली, जिसमें आप सक्सेसर डिफाइन कर सकते हो, आगे वाली टर्म बता सकते हो क्या आने वाली है। अगर आप बता सकते हो इस डायग्राम को बना करके, इसका मतलब आप लेवल कर पा रहे हो उसके एलिमेंट्स को कि ये पहले हम लिख लेते हैं, ये दूसरे नंबर पर जमा देते हैं, ये तीसरे नंबर पर जमा देते हैं। इसका मतलब हर एक को आप अरेंज कर पा रहे हो नेचुरल नंबर से, सिमिलर हो गया नेचुरल नंबर के अपने आप ही। तो ये भी एन क्रॉस एन भी countably infinite sets है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, एक खास बात और, इसका मतलब ये हुआ कि इसकी कार्डिनलिटी भी कितनी आएगी, अलिफ नॉट। तो एक कमाल के कंक्लूजन यहां से और आया निकल करके, एन क्रॉस एन की कार्डिनलिटी, एन क्रॉस एन का मतलब यह है कि इसकी कार्डिनलिटी देखें तो देखो एन में नेचुरल नंबर्स में अलिफ नॉट एलिमेंट्स हैं, इसमें भी अलिफ नॉट एलिमेंट्स हैं, और दो सेट अगर क्रॉस हो रहे हैं तो इसके नंबर ऑफ एलिमेंट्स मान लो दो हैं, इसके नंबर ऑफ एलिमेंट्स मान लो पांच हैं, तो five into two ten number of elements होते हैं क्रॉस में हमेशा। तो वैसे ही अलिफ नॉट इंटू अलिफ नॉट आएंगे इसके नंबर ऑफ एलिमेंट्स। तो अलिफ नॉट का स्क्वायर किसके ही इक्वल आ रहा है, अलिफ नॉट के। ये कमाल का कंक्लूजन है, इसको मैं आगे वाले लेक्चर्स में डिस्कस करूंगा और आगे। अभी आपको बस हल्का फुल्का बताया है कि आगे क्या आने वाला है। बहुत ही कमाल की इंटरेस्टिंग बात आएगी। अलिफ नॉट की पावर टू अलिफ नॉट के बराबर आएगी, अलिफ नॉट की पावर थ्री भी अलिफ नॉट के बराबर आएगी। ऐसे बहुत सारे कंक्लूजन है बहुत ही कमाल के। अरिथमेटिक डिस्कस करेंगे हम लोग, ट्रांसफाइनाइट नंबर्स की उसमें डिस्कस करेंगे। यहां मेन जो हमने कंक्लूजन निकाला वो ये निकाला, अभी तक जितना हमने किया है उसमें एन को हमने सिमिलर कर दिया जेड के, एन को हमने सिमिलर किया डब्ल्यू के, और एन को हमने सिमिलर किया एन क्रॉस एन के। अब बारी है एन को सिमिलर करने की क्यू के साथ में, वो कैसे किया जाए, बहुत ही कमाल की बात है। यहां पर ध्यान से देखें आप, क्यू का मतलब क्या है, क्यू का मीनिंग क्या है, क्यू किससे बनता है? क्यू बनता है पी बाई क्यू फॉर्मेट से। Rational number P by Q के फॉर्मेट में होते हैं। यहां पर पी और क्यू क्या होते हैं? पी और क्यू इंटीजर्स ही होते हैं, इंटीजर्स होते हैं या नेचुरल नंबर्स मान लो, एक में नेगेटिव साइन भी हो सकता है, इंटीजर्स ही कहोगे ओवरऑल। तो अगर मैं इसको डिफाइन करूं क्यू को, देखो मैं ऐसे डिफाइन कर सकता हूं क्या, ध्यान से देखना, क्यू को मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या, क्यू है एम अपॉन में एन, एम अपॉन एन की जगह पी अपॉन क्यू ले लेते हैं ना इसको, पी अपॉन में क्यू, जहां पर पी तो बिलोंग कर रहा है इंटीजर्स से और क्यू बिलोंग कर रहा है नेचुरल नंबर से, ऐसा लिख सकते हैं क्या, ध्यान से देखें आप, बहुत ही कमाल का कंक्लूजन है ये। ऊपर तो सारे के सारे इंटीजर आ गए जिसमें पॉजिटिव नेगेटिव सब आ गए जितने भी पॉसिबल हैं, और नीचे सारे के सारे नेचुरल नंबर्स आ गए, नीचे वाले सारे पॉजिटिव वाले लिए हमने, और नेचुरल नंबर लिया है तो मतलब जीरो भी नहीं लिया हमने, तो सारे के सारे सारे के सारे रेशनल नंबर्स कवर हो गए इसी में, इस डेफिनेशन में। आप इसको ऐसे लिख दो या फिर इसको ऐसे भी लिख सकते हैं क्या, लिखने का दूसरा तरीका ऑर्डर्ड पेयर में लिख दो पी कॉमा क्यू, एक ही बात है, पी कॉमा क्यू लिख दो, जहां पर पी बिलोंग कर रहा है जेड से और क्यू बिलोंग कर रहा है एन से। अगर आप इसको ऐसे लिख पा रहे हो, क्योंकि ये लिखो ये लिखो एक ही बात है, वो तो हमने इस लिखने का पैटर्न बदला है, इसको डिवाइड में लिख दिया, इसको ऑर्डर्ड पेयर के फॉर्मेट में लिख दिया, एक ही बात है। अगर हम इसको ऑर्डर्ड पेयर के फॉर्मेट में लिख पा रहे हैं, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि क्यू जो है सबसेट या इक्वल हो गया Z क्रॉस एन का। ये Z क्रॉस एन ही होगा। ऑर्डर्ड पेयर किससे बन रहा है? Z से एन से। Z क्रॉस एन का सबसेट या इक्वल मान लो, इक्वल ही समझो एक तरीके से अभी तो फिलहाल आप Z क्रॉस एन के सिमिलर हो जाएगा, या आप ये समझो, इसको हटाओ, Q is similar to Z cross N, ये बात तो समझ में आ गई, Q is similar to Z cross N, ठीक है। अगर ये Z क्रॉस एन के सिमिलर है, अब ध्यान से देखेंगे, N अपने आप में कितनी कार्डिनलिटी लेके बैठा है? अलिफ नॉट। Z अपने आप में कितनी कार्डिनलिटी लेके बैठा है? अलिफ नॉट। तो Z क्रॉस एन की कार्डिनलिटी कितनी हो जाएगी? अलिफ नॉट इंटू अलिफ नॉट, जो कि इक्वल होती है किसके? अगेन अलिफ नॉट के ही। इसका मतलब Q की भी कार्डिनलिटी कितनी ही है? अलिफ नॉट। समझ आई बात? ये एन क्रॉस एन की तरह हो गया, countably infinite into countably infinite again countably infinite के सिमिलर। तो countably infinite into countably infinite again countably infinite के सिमिलर, मतलब एन के सिमिलर आ गया क्यू अगेन। तो countably Infinite Sets के कार्टेशियन प्रोडक्ट से अगेन countably Infinite Set ही मिलता है। ये एक बहुत ही कमाल का कंक्लूजन है, बहुत ही कमाल का कंक्लूजन। और कमाल की बात एक और है इसमें, केवल दो को ही नहीं, आप कितने ही मल्टीप्लाई कर लो, n cross n cross n ले लो, q cross n cross z ले लो, n cross n cross n cross n cross n ले लो, 5 बार ले लो, 10 बार ले लो, 20 बार ले लो, हमेशा अलिफ नॉट ही आएगी, मतलब हमेशा काउंटेबल है। ये बहुत कमाल का कंक्लूजन है और हम डिस्कस करेंगे इसके बारे में आगे वाले लेक्चर में। फिलहाल हमने डिस्कस कर लिया है कि ये इसके, इसके, इसके और लास्ट एन सिमिलर है क्यू के भी, ठीक है। तो ये बहुत कमाल का कंक्लूजन है Cantor's diagonal process की हेल्प से। और भी दूसरे तरीके हैं इसको प्रूव करने के, वो हम नेक्स्ट वीडियोस में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में आपको कोई भी डाउट हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और ये वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट करके जरूर बताएं, क्योंकि आपके कमेंट से बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलता है मुझे और नए-नए इस तरह के वीडियोस को बनाने का। और नीचे व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप उसमें मैसेज कर सकते हैं। अभी बने नहीं हैं, लेकिन जैसे ही बन जाएंगे जो लोग मैसेज करेंगे उनको मैं रिप्लाई दे दूंगा। ठीक है जी, तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.